दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी लोग। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल BDF NEWS पर। आ, आज हरियाणा के कुख्यात गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई के सबसे खतरनाक साथी कहे जाने वाले गैंगस्टर काला जठेड़ी को लेकर एक बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है दोस्तों। और कहा जा रहा है कि काला जठेड़ी की माँ जो बहुत ही बुजुर्ग थी और उन्होंने आत्महत्या कर ली है। अब कुछ लोग तो ये भी दावा कर रहे हैं कि काला जठेड़ी की माँ ने आत्महत्या नहीं की बल्कि उन्हें मारा गया है, और कुछ लोग ये दावा कर रहे हैं कि बहुत ही बुजुर्ग थी, बीमार थी, उन्हें ये नहीं पता था कि कौन सी दवाई खानी है कौन सी दवाई नहीं खानी है, जिसकी वजह से उनकी जहर पीने के बाद मतलब दवा समझकर उन्होंने जहर पी लिया और मर गई। और एक बात और निकल कर सामने आ रही है कि कल उनका अंतिम संस्कार होने वाला है दोस्तों, और काला जठेड़ी तिहाड़ जेल से बाहर निकल कर आ सकता है। तो इन सब बातों में कितनी सच्चाई है, सारी क्या-क्या बातें हैं, क्या कुछ घटनाएं हैं, इसमें खबर में अपडेट क्या है, मैं आपको बताने की अगर कोशिश करूं तो इस वीडियो के अंत तक दोस्तों बने रहिएगा। तो ध्यान से देखिए इस चेहरे को, आ, यही है गैंगस्टर संदीप उर्फ काला जठेड़ी, जिसने अब से कुछ महीने पहले लेडी डॉन अनुराधा चौधरी से आ, शादी की थी और शादी करने के बाद वापस से इसने अनुराधा के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए वक्त मांगा था, लेकिन आ, कोर्ट ने इसे वक्त नहीं दिया और अब दिल्ली के tiharjail में बैठा हुआ है। आज खबर आई कि इसकी माँ, जिनका नाम था कमलेश देवी उर्फ कमला जी, आ, उनकी मौत हो गई है और धोखे से ये शुरुआती जानकारी सामने आ रही है कि उन्हें उन्होंने कीटनाशक दवा खाया है अपने दवा खाने की जगह पर और उन्होंने इसके बाद दम तोड़ दिया। अब उनके शव का जो है पोस्टमार्टम सिविल अस्पताल में रोहतक के ही कराया जा रहा है, सोनीपत के, माफ़ कीजिएगा। आ, पूरी बात दरअसल देखिए, हरियाणा के सोनीपत के राई इलाके में जठेड़ी गांव है और वहीं पर संदीप की मां रहती थी। संदीप की मां के साथ साथ संदीप की पत्नी लेडी डॉन अनुराधा चौधरी भी रहा करती थी और अब कहा जा रहा है आसपास कानाफूसी हो रही है, सोशल मीडिया पर बातें आ रही हैं कि भाई संदीप उर्फ काला की माँ को ये बिल्कुल पता नहीं था, भरोसा नहीं था और उन्होंने आ, उनके मर्जी के खिलाफ जाके शादी की थी उनके बेटे संदीप उर्फ काला जठेड़ी गैंगस्टर ने, जिसके बाद उनका आ, कुछ इस तरह से हश्र हुआ है। फिलहाल पुलिस जो है पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद ही काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर कर पाएंगी। आ, लेकिन दोस्तों संदीप उर्फ काला जठेड़ी के बारे में अगर बात करें तो कहा जा रहा है कि जेल में बैठा हुआ है इस वक्त दिल्ली के tiharjail में और आ, कल वो अंतिम संस्कार में आ सकता है। संदीप उर्फ काला जठेड़ी का नाम मैंने सबसे पहले सुना था उस समय जब आपको याद होगा सुशील कुमार पहलवान ने दिल्ली के छत्रसाल स्टेडियम में सागर धनखड़ की पीट पीट कर हत्या कर दी थी और उस वक्त संदीप उर्फ काला का एक भांजा था सोनू महाल, सोनू महाल भी सागर धनखड़ के साथ था और जब उसकी भी पिटाई सुशील कुमार ने की थी तो संदीप यही जठेड़ी ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट डाला था और कहा था सुशील कुमार पहलवान को वो मार डालेगा। और उसी वक्त संदीप उर्फ काला बहुत तेज़ी से चर्चा में आया और बाद में उसकी उत्तर प्रदेश के सहारनपुर से उसी की प्रेमिका उस वक्त थी अनुराधा चौधरी, जो आज पत्नी है, उनके साथ गिरफ्तार दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने किया था। संदीप के बारे में देखें तो 15-16 साल का जब ये था तभी कहा जाता है कि उस दौरान अपराध की दुनिया में आया और हत्या, लूट, किडनैपिंग, फिरौती, ज़मीनों पर कब्जे, इन सब कामों में वो संलिप्त हुआ। आ, इसकी गैंग में भी सैकड़ों की संख्या में शूटर शामिल हैं और हरियाणा पुलिस ने उस पर इनाम की राशि को बढ़ाकर सात लाख रुपए किया था। आ, दिल्ली पुलिस ने मकोका लगाया था और वो उसके बाद पकड़ा गया। कहा जाता है कि बारहवीं तक पढ़ा लिखा है। वो पहले केबल ऑपरेटर का काम करता था, लेकिन बहुत जल्दी जब वो जुर्म की दुनिया में आया 2004 में उसके खिलाफ पहला केस जो दर्ज हुआ था झपटमारी का, और फिर कुछ साल बाद हरियाणा के सांपला और गोहाना में हत्याएं हुई, उनमें उसका नाम सामने आया। उसके बाद उसने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा, जुर्म के दुनिया में वो आगे बढ़ता चला गया। तेरह मार्च को 2024 यानी इसी साल लेडी डॉन अनुराधा चौधरी से उसकी शादी हुई थी और दिल्ली पुलिस की कड़ी सुरक्षा के बीच में संदीप उर्फ काला शादी अपने शादी में मतलब शामिल भी हुआ था और शादी किया था और उसके बाद ये वापस तिहाड़ चला गया। अब देखिए पोस्टमार्टम रिपोर्ट कल निकलकर सामने आएगी और पोस्टमार्टम रिपोर्ट में क्या कुछ निकलता है, उन्होंने कौन सी कीटनाशक दवा खाई है जिसके बाद उनकी मौत हो गई, क्या उन्हें जबरन खिलाने की कोशिश की गई है, कितनी मात्रा में उन्होंने दवा खाई, और ये सब कैसे मालूम चलेगा कि काला जठेड़ी की माँ जो है खुद उन्होंने कीटनाशक दवा खाया है या फिर उन्हें किसी ने फोर्सफुली खिलाया है। ये सब बातें पोस्टमार्टम रिपोर्ट में निकलकर सामने आएंगी। लेकिन इससे इतर देखा जा रहा है कि गैंगस्टर काला अगर कल जेल से बाहर आता है, अपनी मां के अंतिम संस्कार में शामिल होता है, आ, तो शायद वो जेल से निकलने के बाद सुरक्षा व्यवस्था और ज़्यादा देखने को मिल सकती है, क्योंकि दोस्तों संदीप उर्फ काला के दुश्मन बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि वो लॉरेंस बिश्नोई के साथ मिलकर अपराध करता है। लॉरेंस बिश्नोई के राइवल गैंग जो हैं बम्बीहा या फिर बवाना या फिर जितेंद्र गोगी, ये सारे गैंग के मेंबर अभी भी आ, काला जठेड़ी की हत्या करने की कोशिश में रहते हैं। ऐसे में दिल्ली पुलिस के लिए, हरियाणा पुलिस के लिए एक बड़ी चुनौती हो सकती है कि दिल्ली के tiharjail से उसे कैसे अपनी मां के अंतिम संस्कार में लेकर पुलिस जाएगी, क्योंकि ऐसे में सुरक्षा व्यवस्था अगर मुस्तैद नहीं हुई तो शायद जो अनहोनी होती है, गैंग वॉर की आशंका होती है, कहीं वो ना घट जाए, और इसे लेकर पुलिस बहुत ही मुस्तैद रहने वाली है दोस्तों। लेकिन अभी सवाल यही है कि ऐसा आदेश मिलता है कि नहीं, वो अपनी मां के अंतिम संस्कार में शामिल हो पाता है या नहीं। अगर होगा तो शायद पुलिस को मुस्तैदी और दिखानी पड़ेगी, क्योंकि काला जठेड़ी के दुश्मन, जैसा मैंने जिक्र किया, बहुत ज़्यादा हैं और गुनाहों की लिस्ट भी एक लंबी है। दिल्ली के tiharjail में जब से टिल्लू ताजपुरिया की हत्या हुई है तब से लॉरेंस और गोल्डी और गोगी इन सब गैंग के बदमाशों को आ, अभी उन्होंने बदला जो तथाकथित रूप से होता है वो लिया नहीं है, तो हो सकता है तथाकथित बदले के लिए गैंग वॉर हो। इससे फिलहाल निजात पाने के लिए पुलिस ने पूरी तैयारियां कर रखी हैं। वैसे जब कल पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आएगी दोस्तों, इस केस में हम आगे क्या कुछ हुआ बताएंगे और संदीप उर्फ काला शामिल होता है तो क्या कुछ हुआ आगे, मतलब इस केस से जुड़ा हुआ एक एक अपडेट आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। अभी थोड़ी सी अपडेट थी जो मैंने आपसे साझा की। इस खबर पर, इस आ, खबर पर अपने विचार रखिएगा, अपने कीमती सुझाव रखिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार, जय हिंद।